नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel exam point by Hargovind में। और आज हम भारतीय संविधान का छठा लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि लक्ष्मीकांतसीरीज हमारे द्वारा चलाई जा रही है। ये विभिन्न प्रकार के state exam, state PCS exam जैसे UP PCS exam, MP PCS pre exam, इनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले संविधान के स्रोत जो हैं उनके बारे में हम जानेंगे कि ये कहाँ से लिए गए हैं और जो इम्पोर्टेंट प्रोविज़न है संविधान में वो किस देश से लिए गए हैं। तो पहला जो स्रोत है, सोर्स जो उसको हम कहते हैं, भारत का भारत शासन अधिनियम 1935, जो कि 1935 में लाया गया था। यह एक संविधान निर्माण के लिए एक प्रारूप समझ सकते हैं हम था, जिसमें संघीय तंत्र की व्यवस्था की गई थी। संघीय तंत्र का मतलब फेडरल सिस्टम की व्यवस्था की गई थी। और राज्यपाल का जो कार्यालय है वो हमारा संविधान में जो आया है राज्यपाल का कार्यालय, वह भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा आया है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि राज्यपाल के कार्यालय का प्रोविज़न जो है वो किस कहाँ से लिया गया है, तो ये भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। उसके बाद जो न्यायपालिका है, हमने डिस्कस किया था कि 1937 में एक उच्चतम न्यायालय बनाया गया था, तो न्यायपालिका जो है भारत शासन अधिनियम से ली गई है। लोक सेवा आयोग की स्थापना भी भारत शासन अधिनियम 1935 के अकॉर्डिंग की गई है। जो यूपीएससी है हमारा संघ लोक सेवा आयोग, और उनकी स्थापना जो है भारत शासन अधिनियम 1935 के अकॉर्डिंग की गई है, ठीक है। उसके बाद जो अगला दूसरा सोर्स है, दूसरा सोर्स है ब्रिटेन। ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है हमारा संसदीय शासन। संसदीय शासन मतलब कि हमारे जो शासन व्यवस्था है वो कैसी होगी, संसदीय प्रणाली जो है वो कहाँ से ली गई है, वो ली गई है हमारी ब्रिटेन से। और विधि का शासन यानी rule of law. Rule of law में क्या होता है कि कानून का शासन होगा, कोई भी व्यक्ति जो है कानून से परे नहीं होगा, सबके लिए समान कानून होंगे। तो इस शासन को कहते हैं विधि का शासन, जिसमें रूल ऑफ लॉ जो है इम्पोर्टेंट होता है। उसके बाद विधायी प्रक्रिया क्या होगी? विधायी प्रक्रिया को हम आसान शब्दों में समझते हैं कि संसद में मान लीजिए कोई बिल आता है, ठीक है, तो वह क्या होता है, जब मान लीजिए ये बिल आया संसद में, तो वह किस प्रकार से पारित होगा, किस प्रकार से वह कानून बनेगा, इस प्रक्रिया को कहते हैं विधायी प्रक्रिया, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ क्या होता है कि लोकसभा में कोई बिल प्रेजेंट होता है, फिर राज्यसभा में जाता है, फिर राज्यसभा के बाद क्या होता है, राष्ट्रपति के पास जाता है, यानी प्रेसिडेंट के पास जाता है। तो प्रेसिडेंट जब उसे अपनी सहमति दे देते हैं तो वो क्या बन जाता है, तो वह कानून बन जाता है, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट प्रोविज़न जो है हमारा कहाँ से लिया गया है, ये लिया गया है ब्रिटेन से। उसके बाद एकल नागरिकता। एकल नागरिकता का क्या मतलब होता है? एकल नागरिकता का मतलब यह है कि हमारे देश में यानी भारत में एक सिंगल नागरिकता, वो कौन सी है, वो है इंडियन सिटीजनशिप। और ये प्रावधान कहाँ से लिया गया है, ये प्रावधान लिया गया है ब्रिटेन से। जबकि अमेरिका में क्या होता है, अमेरिका में दो नागरिकता यानी राज्य की नागरिकता अलग होती है वहाँ और केंद्र की नागरिकता अलग होती है, लेकिन भारत में सिर्फ एक नागरिकता है और वह भी एकल नागरिकता कहलाती है और इसका प्रावधान जो है हमारा ब्रिटेन से लिया गया है। उसके बाद मंत्रिमंडलीय प्रणाली क्या होती है? मंत्रिमंडलीय प्रणाली को हम कह सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ क्या होता है, प्रधानमंत्री होते हैं, प्रधानमंत्री की एक मंत्रिपरिषद होती है, एक मंत्रिमंडल होता है, ठीक है। मंत्रिमंडल में क्या होता है, कुछ कैबिनेट सदस्य होते हैं, कुछ राज्य राज्य मंत्री होते हैं और कुछ स्वतंत्र प्रभार के मंत्री होते हैं। तो यह प्रणाली जो है वो ली गई है हमारी ब्रिटेन से, यानी मंत्रिमंडलीय प्रणाली कैसी होगी, जैसी मंत्रिमंडलीय प्रणाली की जो व्यवस्था है वो हमारी ली गई है ब्रिटेन से। उसके बाद संसदीय विशेषाधिकार, संसदीय विशेषाधिकार आपने आर्टिकल 105 जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में, लेकिन आप अभी ऐसी संसदीय विशेषाधिकार जो हैं वो अनुच्छेद 105 के तहत आते हैं और यह प्रावधान जो है ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। उसके बाद जो अगला जो हमारा इम्पोर्टेंट प्रोविज़न है वो ये है कि द्विसदन यानी लोकसभा और राज्यसभा, ये हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर जैसे ब्रिटेन में है उसी प्रकार हमारे यहाँ क्या है, लोकसभा है और राज्यसभा है, ठीक है। तो द्विसदनीय व्यवस्था जो है वो ब्रिटेन से ली गई है। उसके बाद अगला जो प्रोविज़न है हमारा अमेरिका से लिया गया है। अमेरिका से कौन-कौन से प्रोविज़न लिए गए हैं इनको हम एक देख लेते हैं एक नज़र में। अमेरिका से सबसे पहले तो मौलिक अधिकार आपको पता ही होगा कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो यूएसए से लिए गए हैं। और उसके बाद न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता यानी जुडिशरी जो है वो फ्री होगी सभी से। जैसे हमारे यहाँ क्या है, हम एक ही मिनट में आपको बता देते हैं। जैसे ये मान लीजिए ये तीन आयाम हैं हमारे शासन के। पहला मान लेते हैं हम विधायिका यानी लेजिस्लेटिव, दूसरा हम मान लेते हैं कार्यपालिका यानी मंत्रिमंडल और या सरकार जिसको हम कहते हैं, तीसरा जो पिलर है हमारा वो है न्यायपालिका का, ठीक है। ये न्यायपालिका जो है स्वतंत्र रूप से काम करती है विधायिका और कार्यपालिका से, यानी इन तीनों का जो समन्वय है वो हमारे देश शासन व्यवस्था में ऐसा है कि न्यायपालिका को स्वतंत्र रखा गया है कार्यपालिका से और विधायिका से। दूसरी चीज़ क्या है कि न्यायिक पुनरावलोकन जिसको जुडिशियल रिव्यू कहते हैं, यानी संसद ने कोई कानून बनाया, अगर वह कानून संविधान की बेसिक मूल्यों को कम करता हो या मौलिक अधिकारों को कम करता हो तो उसका जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है न्यायपालिका के द्वारा। और यह प्रावधान कहाँ से लिया गया है? यह प्रावधान लिया गया है अमेरिका से। जुडिशियल रिव्यू का जो कॉन्सेप्ट है वो अमेरिका से लिया गया है भारत के लिए संविधान में।
उसके बाद अगला जो इम्पोर्टेंट प्रोविज़न है वो ये है कि उपराष्ट्रपति का पद, यानी जो वाइस प्रेसिडेंट का पद बनाया गया है हमारे यहाँ, वह कहाँ से लिया गया है? उपराष्ट्रपति का जो पद है वह लिया गया है अमेरिका से, ठीक है। उसके बाद अगला जो इम्पोर्टेंट प्रोविज़न क्या है कि न्यायाधीशों को पदों से किस प्रकार हटाया जाए। उच्चतम न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनको किस प्रकार से हटाना है, वह प्रक्रिया जो है वो यूएसए से ली गई है, जो हमारे संविधान में मेंशन है। उसके बाद राष्ट्रपति पर महाभियोग किस प्रकार से लगेगा, जो प्रेसिडेंट है हमारे यहाँ, अगर वह उनको हटाना है पद से तो उनके ऊपर महाभियोग की जो कार्रवाई है वो किस प्रकार से होगी, वह संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है या अमेरिका से ली गई, ठीक। उसके बाद अगला जो प्रोविज़न है, इंपॉर्टेंट प्रोविज़न, वो ये है कि आयरलैंड के संविधान से क्या-क्या लिया गया। आयरलैंड के संविधान से राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी, जो कि राज्य की ड्यूटी को बनाते हैं। जैसे मान लीजिए कि राज्य के क्या-क्या काम होंगे, कि राज्य लोगों के लिए कौन-कौन सी व्यवस्थाएँ कराने के लिए काम करेगा और कोई भी कानून बनाते समय डीपीएसपी का ध्यान रखेगा, तो ये प्रावधान डीपीएसपी या जिनको हम राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहते हैं उनको लिया गया है आयरलैंड से। और अगला जो प्रोविज़न, इम्पोर्टेंट प्रोविज़न ये है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा, how to elect president, यानी राज-, राष्ट्रपति के जो निर्वाचन है उसमें कौन-कौन लोग भाग लेंगे, उनकी प्रक्रिया कैसी होगी, किस प्रकार से होगा। जैसे राष्ट्रपति के चुनाव में क्या होता है कि लोकसभा, राज्यसभा और एमएलए ये क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं चुनाव के लिए, ठीक है। राष्ट्रपति के चुनाव में ये भाग लेते हैं, वोट देते हैं, ठीक। तो ये प्रक्रिया कहाँ से ली गई? ये प्रक्रिया ली गई है आयरलैंड से। उसके बाद कनाडा से क्या लिया गया है? कनाडा में क्या है, संघीय व्यवस्था है। तो सशक्त केंद्र के रूप में कनाडा से संघीय व्यवस्था ली गई है, जिसमें हमारे यहाँ क्या है, अवशिष्ट शक्तियाँ किसमें निर्हित हैं, अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं वो किसमें निहित हैं, निर्हित हैं या निहित हैं। अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं हमारे यहाँ केंद्र में निहित हैं। अवशिष्ट शक्तियाँ वे शक्तियाँ होती हैं जो ना तो संघ सूची में आती हैं, ना ही राज्य सूची में आती हैं और ना ही समवर्ती सूची में आती हैं। यानी जो शक्तियों के बंटवारे की जो तीन अनुसूचियां हैं, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची, उनमें जो भी विषय नहीं आते हैं उनको कहते हैं अवशिष्ट शक्तियाँ। तो ऐसी शक्तियों पर कानून बनाने का जो अधिकार होता है वो हमारे यहाँ केंद्र को दिया गया है। और यह प्रावधान जो है कहाँ से लिया गया है? यह प्रावधान लिया गया है कनाडा से, ठीक है। उसके बाद कनाडा से राज्यपालों की जो नियुक्ति की प्रक्रिया है वो केंद्र द्वारा होगी। यह भी प्रोविज़न जो है वो कनाडा से लिया गया है। ये इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है, राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र के द्वारा होगी, ये कनाडा से है।
इस पर काफ़ी विवाद भी होता रहता है क्योंकि राज्यपाल जो हैं अपनी सत्ता पद के लिए काफ़ी बार काम करते हैं, तो इस पर काफ़ी विवाद भी रहता है कि राज्यपाल के पद का जो निर्वाचन है वो विधानसभा के द्वारा होना चाहिए, ना कि संघ के द्वारा। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, केंद्र के द्वारा इसका नियुक्ति की जाती है या इसका चयन किया जाता है। उसके बाद अगला जो इम्पोर्टेंट प्रोविज़न है वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। जो समवर्ती सूची है हमारे यहाँ वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। अभी हमने डिस्कस किया था कि शक्ति के बंटवारे के लिए तीन सूचियाँ बनाई गई थी, उनमें से जो समवर्ती सूची है वह ली गई है कहाँ से, ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। समवर्ती सूची में क्या होता है, इस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र को और राज्य दोनों को होता है, लेकिन केंद्र को इसमें इम्पोर्टेंस मिली होती है। अगर कोई कानून केंद्र और राज्य के बीच में डिस्प्यूट पैदा होता है तो केंद्र का जो कानून होता है वो वैलिड माना जाता है। यह समवर्ती सूची का प्रावधान होता है और यह प्रावधान लिया गया है हमारे ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। उसके बाद संसदीय संयुक्त बैठक, यानी जो ज्वाइंट यानी जो ज्वाइंट वेंचर होती है वो ली जाती है। संयुक्त बैठक का जो प्रावधान है वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, जो कि आर्टिकल 105 के 108 सॉरी आर्टिकल 108 के तहत होती है संयुक्त बैठक संसद की। जब दोनों सदनों के बीच में कोई विवाद होता है कानून बनाने के लिए तो संसद की संयुक्त बैठक आयोजित की जाती है। ये कुछ ही विषयों पर आयोजित की जा सकती है। वित्त विधेयक पर ये संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं होता है, लेकिन इसको लिया कहाँ से गया है, ये ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रोविज़न आपको याद रखना है। उसके बाद सोवियत संघ से क्या लिया गया? सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं, जिनको फंडामेंटल ड्यूटीज़ कहते हैं। बेसिकली ये मूल संविधान में नहीं थे, इनको बाद में जोड़ा गया था मौलिक कर्तव्यों को, ठीक है। मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर। उसके बाद आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक न्याय की जो कॉन्सेप्ट है हमारी प्रस्तावना में, उसको कहाँ से लिया गया है? आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक न्याय का जो कॉन्सेप्ट है वो लिया गया है सोवियत संघ से या रूस से। अगला जो प्रोविज़न है वो फ्रांस का है। फ्रांस से क्या क्या लिया गया है? फ्रांस से ली गई है हमारी रिपब्लिक व्यवस्था, यानी भारत एक गणतंत्र होगा। रिपब्लिक का मतलब ये होता है कि जिसका मुखिया चुना जाता हो, यानी जिसके मुखिया का चयन होता है। जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपति का क्या होता है, चुनाव होता है, उसको कहते हैं रिपब्लिक या गणतंत्र। उसके बाद अगला जो प्रोविज़न है हमारी प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व का जो प्रावधान है वो कहाँ से लिया गया है? वह लिया गया है फ्रांस से। फ्रांस की क्रांति का आपने नारा सुना होगा, होता है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व जो है फ्रांस की क्रांति का नारा भी था और इसको शामिल किया गया है हमारे संविधान में, प्रस्तावना में। उसके बाद अगला जो प्रोविज़न है दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है वह दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कैसे होगा, राज्यसभा के सदस्य कैसे निर्वाचित होते हैं? कुछ विधानसभा के लोग उनको चुनते हैं, कुछ विधान परिषद सॉरी विधानसभा के द्वारा इनको चुना जाता है और कुछ सदस्यों को नॉमिनेट किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। तो ये प्रावधान जो है वो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है कि राज्यसभा के सदस्यों का चयन कैसे होगा, उनका निर्वाचन कैसे होगा। अगला जो लास्ट प्रोविज़न है हमारा वो ये है कि जापान से क्या लिया गया। जापान से लिया गया है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया का मतलब यह होता है कि किसी भी व्यक्ति को सिर्फ कानून सम्मत ही किसी चीज़ से वंचित किया जा सकता है, उसके अलावा नहीं। जैसे किसी इम्पोर्टेंट प्रोविज़न या कुछ भी है तो उसमें जो भी कानून है उसी के द्वारा उसको प्रबंधित प्रतिबंधित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है तो उसको जो कानून में जो सज़ा है वही सज़ा उसको दी जा सकती है, उसके अपराध करने के समय जो सज़ा उस कानून में मेंशन है। ऐसा नहीं कि उसने अपराध किया है चार वर्ष पहले और आज कोई कानून बना है तो उसको उस कानून के हिसाब से सज़ा दी जाए। हालांकि कुछ फैक्टर में ये वेरी भी करता है, ठीक है। तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है वो जापान से ली गई है। तो इस प्रकार हमने आज के लेक्चर में ये डिस्कस किया कि संविधान के प्रमुख सोर्स कहाँ कहाँ से लिए गए हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर आपको इसकी वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो आप Telegram channel exam point by Hargovind को ज्वाइन कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारे आने वाली अपडेट आपको मिल सके। Thank you, thank you for watching.